Very good morning students. Last video में हम लोगों ने प्लेटू डिस्कस किया था, उसके कैरेक्टरिस्टिक एंड टाइप्स, ये सारी चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी। And as you can see in the picture, यहाँ पर देखिए, इस पिक्चर में आपको एक रिवर दिख रही है और रिवर के साथ साथ उसके आसपास ये जो दिख रहे हैं ये सब सॉइल है, ये सब डिपोजिशन हुआ है बाय the same river, ठीक है। और ये जो डिपोजिशन आपको दिख रहा है ना बहुत वास्ट एरिया में, इसी को कहा जाता है PLAINS. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे plains, its types and characteristics. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्लेन की डेफिनेशन, PLAINS होते क्या हैं? देखिए, नॉर्मल अगर लैंग्वेज में कहा जाए तो सबसे पहले तो एक फ्लैट एरिया, ठीक है, जिसका एक्सपेंड या एक्सपेंशन बहुत ज़्यादा लार्ज एरिया में होना चाहिए, उसको हम प्लेन कहते हैं। डेफिनेशन में देख लीजिए, a plain is a flat expanse of land that generally does not change much in elevation. क्या कह रहे हैं कि एक बड़े से एरिया में फैला हुआ फ्लैट लैंड है जिसका जनरली एलिवेशन कभी चेंज नहीं होता है, ठीक है ना, हमेशा लगभग फ्लैट ही रहता है। ये नहीं कि अचानक से वहां पर माउंटेन्स बन रहे हैं, नहीं, नॉर्मल रहता है, बहुत ज़्यादा वेरिएशन उसके एलिवेशन में नहीं आता है। एंड आर प्राइमरीली ट्रीलेस। क्या होता है, जब ये बनते हैं तो इसमें किसी तरह के पेड़ पौधे या घास नहीं होते। बाद में भले ही धीरे धीरे ग्रो करते हैं जब ये प्लेन बन जाता है, लेकिन प्राइमरीली जब ये बन रही होते हैं प्लेन, तब किसी भी तरह का पेड़ या पौधा उसमें नहीं होता है, इसीलिए ट्रीलेस होते हैं, ठीक है। Plain occurs as low land along valleys और at the base of mountain. ये आपको लो लैंड वैलीज जो होती हैं वहां पर देखने को मिलते हैं, या फिर जो बेस ऑफ माउंटेन होता है, मान लीजिए एक माउंटेन जहां पे खत्म हो रहा है, ठीक है, जहां माउंटेन खत्म होगा उसके बाद धीरे धीरे एलिवेशन कम होगा और फिर धीरे धीरे प्लेन स्टार्ट हो जाएगा। तो जहां पर माउंटेन खत्म होते हैं, बेस ऑफ the mountain होता है, वहां पर ये क्या होते हैं, आपको PLAINS देखने के मिलते हैं। एज कोस्टल PLAINS, जैसे कि आप कोस्टल प्लेन देख लीजिए, अगर आप वेस्टर्न घाट देखेंगे तो वेस्टर्न घाट जहां खत्म होता है, ठीक है ना, वेस्ट साइड में, वहां से प्लेन स्टार्ट होते हैं, कोस्टल प्लेन कहा जाता है उनको, ठीक है। और एक तरह से जो प्लेटूज होते हैं, प्लेटूज या उसके ऊपर का जो लैंड होता है वो भी फ्लैट होता है, तो उसको भी हम अपलैंड कह सकते हैं, लेकिन बेसिकली वो प्लेटू में कैलकुलेट होता है, बस यहाँ पर बताया गया है कि उसको भी हम कह सकते हैं, ठीक है ना। तो डेफिनेशन आप यहाँ से नोट कर लीजिएगा। बात करते हैं कि टाइप्स कौन-कौन से हैं। भाई स्ट्रक्चरल प्लेन है, इरोजनल प्लेन है एंड डिपोजिशनल प्लेन है। आपके सिलेबस में क्या है, आपके सिलेबस में सिर्फ दो हैं, structural and depositional. Erosional plain क्या है मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कि एक कोई प्लेटू एरिया है या हाई एलिवेटेड एरिया है, धीरे धीरे उस पर वाटर और विंड की वजह से इरोजन हो रहा है और हजारों सालों के बाद वो इरोजन इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो पूरा एलिवेटेड एरिया खत्म हो जाता है और वहाँ पर प्लेन बचता है, ठीक है। तो इस तरह के प्लेन कंस्ट्रक्शन को हम इरोजनल PLAINS कहते हैं। अदरवाइज आपके सिलेबस में सिर्फ स्ट्रक्चरल और डिपोजिशनल है।
बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्ट्रक्चरल PLAINS, ये कैसे बनते हैं, इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक है। स्ट्रक्चरल प्लेन का मतलब होता है कि सडनली ये होता है ना अपलिफ्टमेंट, लैंड का अपलिफ्टमेंट हो जाए। मान लीजिए कि दो तरफ माउंटेन है, बीच में एक वैली है और वैली से अपलिफ्टमेंट हो जाता है, तो दोनों माउंटेन और वैली के अपलिफ्टमेंट से वो एक फ्लैट एरिया बन जाएगा। ठीक है, तो these plains are mainly formed by the upliftment of a part of the sea floor और कॉन्टिनेंट शेल्फ। हाँ, कभी-कभी ऐसा भी होता है सी जो होता है सी फ्लोर में भी अपलिफ्टमेंट हो जाता है। ठीक है, तो एक प्लेन एरिया ऊपर आ जाता है। तो इस तरह के PLAINS जो हैं उसको हम स्ट्रक्चरल प्लेन की कैटेगरी में रखते हैं। कहाँ होते हैं ये? They are located on the borders of almost all the major continents. ये जो कॉन्टिनेंट्स के बॉर्डर्स हैं ना, वहाँ पे आप देखेंगे। क्यों? क्योंकि बॉर्डर्स पर आपको ज़्यादातर कॉन्टिनेंट के बॉर्डर्स पे आपको ओशियन देखने के लिए मिलता है। ठीक है, तो जैसा कि ऊपर वाले पॉइंट में बताया गया है कि सी फ्लोर का अपलिफ्टमेंट होता है, तो भाई जहाँ पर सी है वहीं पर तो ये मिलेगा। ठीक है, तो जितने भी कॉन्टिनेंट हैं उनके बॉर्डर पर जहाँ जहाँ पर ये सीज कनेक्ट करते हैं, ओशियंस कनेक्ट करते हैं, वहाँ पर आपको स्ट्रक्चरल प्लेन देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि स्ट्रक्चरल PLAINS जो होते हैं वो सबमर्जेंस की वजह से भी बन सकते हैं। मान लीजिए कहीं पर कोई हाई, हाई एलिवेटेड एरिया है और अचानक से वहाँ पर क्या होता है, लैंड सबमर्ज हो जाता है, और सबमर्ज होने के बाद फ्लैट हो जाता है, वो प्लेन स्ट्रक्चर हो जाता है। ठीक है, तो अपलिफ्टमेंट के साथ साथ सबमर्ज होने से भी PLAINS का कंस्ट्रक्शन हो सकता है। अब बात करें कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डिपोजिशनल प्लेन। भाई डिपोजिशनल प्लेन का कैरेक्टरिस्टिक पहला तो आप ऐसे ही मान लो डिपोजिशनल प्लेन होता क्या है। जब सेडिमेंट्स के डिपोजिशन से जो प्लेन बनते हैं उनको हम क्या कहते हैं, डिपोजिशनल प्लेन कहते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट देख लीजिए, these plains are formed by the depositional activity of various geomorphic agents. Various का मतलब यहाँ पर, अ, एनिमल्स भी हो सकते हैं, विंड है एंड वाटर है, ये सारी चीज़ों इनको एजेंट कहा गया है। तो ये सारे जो एजेंट्स हैं इनसे जो सेडिमेंट्स डिपॉजिट होते हैं, डिपोजिशन जो प्रोसेस होती है इन सारे एजेंट्स के थ्रू, उससे जो फ्लैट बनते हैं उनको हम डिपोजिशनल फ्लैट कहते हैं। ठीक है, When plains are formed by the river deposit, they are called as riverine and alluvial plains. जैसे कि आपने पिक्चर में देखा था स्टार्टिंग वाले पेज पर कि जो रिवर के थ्रू बनते हैं उनको हम एलुवियल प्लेन कहते हैं। मान लीजिए, अ, रिवर है वो सॉइल लेकर आ रही है और एक जगह पर लाकर सेडिमेंट्स डिपॉजिट कर रही है, तो वो जो प्लेन बनेगा रिवर के थ्रू उसको हम रिवराइन या फिर एलुवियल प्लेन कहेंगे।
ठीक है। Next, the depositions of sediment in the lake in a lake give rise to a lacustrine plain और लेक प्लेन। क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा एक लेक है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक लेक है और उसमें चारों तरफ से पानी आ रहा है, लेकिन पानी के साथ साथ सेडिमेंट्स बहुत सारे आ रहे हैं, ठीक है। अब सेडिमेंटेशन होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है और पानी जो है इवेपोरेट हो हो के ख़त्म हो रहा है क्योंकि उसमें सेडिमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं तो पानी रुक नहीं पाता है। धीरे धीरे वो सेडिमेंट्स इतने ज़्यादा होते हैं कि पूरी की पूरी लेक फिलअप हो जाती है और वो एक फ्लैट स्ट्रक्चर बन जाता है, प्लेन बन जाता है, तो उसको हम लेक PLAINS भी कह सकते हैं, ठीक है। When plains are formed by glacial deposit they are called glacial और ड्रिफ्ट प्लेन। क्या होता है कि जो हमारे ग्लेशियर होते हैं ना, जब धूप निकलती है तो थोड़ा सा मेल्ट हो जाते हैं, मेल्ट हो जाते हैं तो मूवमेंट के लिए वो फ्री हो जाते हैं, फिर धीरे धीरे वो खिसकते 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 नीचे की तरफ आते हैं, ठीक है। और जितना एरिया वो ड्रिफ्ट होते जाते हैं उतने एरिया को वो क्लियर करते जाते हैं, प्लेन बनाते जाते हैं। तो उस तरह का जो प्लेन होता है उसको हम कहते हैं ड्रिफ्ट प्लेन या ग्लेशियल प्लेन, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा विंड। विंड के थ्रू जब डिपोजिशन होता है तो उसको हम लोएस प्लेन कहते हैं। तो यहाँ पर कई सारे तरीके के PLAINS बता दिए गए हैं, रिवराइन है, एलुवियल है, लेक है, लेकेस्ट्रीन वाला जो प्लेन है उसको ड्रिफ्ट प्लेन, ग्लेशियल प्लेन या फिर लोएस प्लेन, या अलग अलग नाम है, आप इन सबको यूज कर सकते हो, ठीक है। देख लीजिए इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस क्या है भाई, आखिर PLAINS इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? आपको पता है दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग PLAINS में रहते हैं, सबसे ज़्यादा अच्छा अच्छा खाना आपको PLAINS में खाने को मिलेगा, सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी आपको PLAINS में मिलेगी, ठीक है। तो पहला पॉइंट है फर्टिलिटी ऑफ फर्टाइल सॉइल। भाई PLAINS की जो मिट्टी होती है वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है, जिसीलिए उसमें हम वीट, राइस और फूड क्रॉप्स बहुत आसानी से और बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जो PLAINS होते हैं उनको food basket of the world भी कहा जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है food basket of the world. उसके बाद द ग्रोथ ऑफ इंडस्ट्रीज। भाई जाहिर सी बात है यहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर इंडस्ट्री भी बहुत ज़्यादा डेवलप करेगी। मान लीजिए हम गेहूँ उगा रहे हैं तो गेहूँ से आटा बनाने की इंडस्ट्री हो सकती है, ठीक है। आटे से और कोई प्रोडक्ट बनाने की, जैसे कि हमने आलू ग्रो किया, आलू से चिप्स बन सकते हैं, फ्राइज बन सकती हैं, उनकी फैक्ट्री लग सकती है। मतलब कई सारे अलग, जैसे कॉटन है, कॉटन हमने ग्रो किया तो कॉटन से टेक्सटाइल इंडस्ट्री लग सकती है, है कि नहीं। तो इस तरह से कई सारी इंडस्ट्रीज का ग्रोथ हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा expansion of means of transport. भाई देखिए जैसे जैसे हमारे पास एक बहुत बड़ा सा एरिया है, हजारों लाखों किलोमीटर का स्क्वायर किलोमीटर का प्लेन एरिया है, जब वहाँ पर इंडस्ट्रीज लगेंगी तो जाहिर सी बात है दूर दूर होंगी। अब एग्रीकल्चर लैंड से भी इंडस्ट्री दूर हो सकती है, तो हमको सामान लाने के लिए, रॉ मटेरियल लाने के लिए क्या चाहिए, ट्रांसपोर्ट चाहिए। उसके बाद जब हमने बना दिया है सारा मटेरियल तो उसको मार्केट तक पहुंचाने के लिए क्या चाहिए, ट्रांसपोर्ट चाहिए। हमें दूसरे कंट्री में पहुंचाना है तो भी क्या चाहिए, ट्रांसपोर्ट चाहिए। तो इससे जो है ट्रांसपोर्ट बहुत ज़्यादा एक्सपेंड होता है। एयरपोर्ट हो गया, रोड्स हो गया या रेलवे हो गया, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डेवलप होती हैं।
उसके अलावा जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, सेंटर ऑफ सिविलाइजेशन, प्लेन में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं क्योंकि यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल रहती हैं ईजीली, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, ठीक है। तो आपको ये भी एक टेंडेंसी देखने को मिलेगी, जो लोग PLAINS में रहते हैं वो बहुत ज़्यादा लेजी होते हैं, उनको क्या अक्सर नींद आ रही है, मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना है, बहुत ज़्यादा लेजीनेस जो होती है वो आपकी PLAINS में देखने को मिलती है। उसके अलावा setting up of cities and towns, अब क्योंकि सबसे ज़्यादा लोग यहीं पे रहेंगे तो भाई लोग रहेंगे तो सिविलाइज होंगे, सिविलाइज होंगे तो अपनी अपनी सोसाइटी डेवलप करेंगे, सोसाइटी डेवलप करेंगे तो मार्केट बनाएंगे, मार्केट से फिर शॉपिंग मॉल, फिर बहुत सारी चीज़ें बनाते चले जाएंगे और धीरे धीरे एक मेट्रोपॉलिटन सिटी बना देंगे, ठीक है। तो सिटी एंड टाउन्स के लिए भी ये अच्छा है। तो लिए बस इतना ही, एंड, uh, अपना और अपनों का ख्याल रखिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। और आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much. Next video में आपको नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलता हूँ मैं।